नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। शक्ति वाले बयान पर मोदी और राहुल आमने सामने। पुतिन पांचवी बार बने राष्ट्रपति, मोदी ने दी बधाई। आजम खान को सात साल की सजा, पचास लाख रुपए जुर्माना। सबसे बड़ा बदलाव, हिमालय पर तापमान एक डिग्री बढ़ने से बर्फबारी डेढ़ महीने आगे खिसकी। नाटो बीच में कूदा तो विश्व युद्ध हो सकता है, पुतिन ने कहा। बंगाल में अवैध निर्माणाधीन इमारत ढहने से आठ की मौत। अमेरिका में भारतीय छात्र की हत्या यह नौवीं घटना। तेलंगाना में राज्यपाल का इस्तीफा, भाजपा से लड़ सकती है चुनाव। महाराष्ट्र में उद्धव बाईस, कांग्रेस सोलह व शरद पवार दस सीटों पर लड़ेंगे। कोयम्बटूर में पीएम मोदी का रोड शो। चुनाव चिन्ह और झंडे का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, पनीर सेल्वम हाईकोर्ट ने कहा। बिहार में भाजपा सत्रह, जदयू सोलह सीटों पर चुनाव लड़ेगी। सिसोदिया केजरीवाल के साथ कविता ने रची साजिश, सौ करोड़ दिए ईडी ने कहा। कैंसर की नकली दवा मामले में ईडी के दस जगह छापे। कर्नाटक में अजान के समय भजन बजाने पर मारपीट। मुजफ्फरनगर में तंबाकू न देने पर पुलिसकर्मी ने शिक्षक की हत्या की। नारायण मूर्ति ने चार महीने के पोते के नाम किए 240 करोड़ रुपए के शेयर। किस मार्च तक बॉन्ड के नंबर भी बताए एसबीआई। हलफनामा दे कि कुछ नहीं छिपाया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।